फ्रेंड्स, आज हम no contact पर reading करेंगे, देखेंगे कि no contact में आपके partner की एनर्जीज क्या है, वो क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं। तो चलिए पूरा फोकस अपने partner पे कीजिए डियर कि no contact में आपके partner की फीलिंग्स क्या है, आपके partner क्या सोच रहे हैं। ओके, तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि no contact में आपके partner की फीलिंग्स क्या है, आपको लेके क्या सोच रहे हैं आपके partner. तो शफलिंग हो जाती है जब तक अपना पूरा फोकस डियर अपने partner पे लगाइए, जो आपसे बहुत प्यार करता है, जो आपसे लव करता है, किसी बात पर नाराज हो गया है, आपको छोड़ के चला गया है किसी बात पे, तो पर छोड़ के गया है तो आ जाएगा, बहुत जल्द आएगा डियर, आप देखिएगा बहुत जल्द आएगा। मैंने कह दिया है तो ये चीज़ होनी है। मैं हमेशा कहती हूँ, जो मैं कहती हूँ वो पॉजिटिविटी, जो पॉजिटिव चीज़ें मैं आप लोगों को बोलती हूँ वो आप अपनी तरफ ले लिया कीजिए, और जो नेगेटिविटी होती है ना उसको छोड़ दिया कीजिए, ठीक है। पॉजिटिव चीज़ों को जल्दी से कैच कर लिया कीजिए, ओके। एक लास्ट शफलिंग और फिर देखते हैं आपके partner no contact में क्या फील कर रहे हैं, है ना। ओके, कार्ड्स को निकालते हैं। फर्स्ट कार्ड, ओ क्या निकला है डियर? फर्स्ट कार्ड पता है क्या निकला? <laughs> High priestess, wow, two of cups. देखिए no contact की reading है और आ गया है टू ऑफ कप्स। आ गए हैं यहाँ पर कुछ ऐसे लोग जिन्होंने रिश्ते को ख़राब करा है, कुछ ऐसे लोग जिन्होंने रिश्ते में आग लगाई है, कुछ ऐसे लोग जिन्होंने इस रिश्ते को पूरी तरह से ख़राब करवा के ही दम लिया है। तो वो लोग डियर आपकी पूरी दुनिया बर्बाद करा दी इन बुरे लोगों ने। ओके, तो चलिए देखते हैं, ये कार्ड निकल चुके हैं, आपको कार्ड दिख रहे हैं। और बॉटम की energy, oh my God, shuffling होने के बाद में भी ये चैरियट आया है, जबकि यहाँ गिरा था, मैंने वापस इसे रख दिया था और मैंने आपसे कहा था कि भाई यहाँ पर ये चैरियट है, बहुत जल्द आएँगे आपके partner, है ना, एक्शन लेने का भी सोचेंगे। उसके बाद में है डेविल। ओके, तो डियर आपके partner को आपकी बहुत आदत है। चलिए हम ट्रू लव डेक से भी देखते हैं कि क्या आता है। तो कुछ कार्ड्स निकालूँगी डियर मैं यहाँ पर। ओके, यहाँ पर कुछ कार्ड्स है, मैनिफेस्टेशन। ओके, तो चलिए देख लेते हैं, कार्ड्स निकल चुके हैं डियर। यहाँ पर मैं साइन बता देती हूँ आप लोगों को कि यहाँ पर साइन क्या है। यहाँ पर है जो साइन एरीज, लियो, जेमिनाई, ओके। तो ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है, एरीज, लियो, जेमिनाई एंड यहाँ पर जेमिनाई हैवी है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस यहाँ पर साइन मुझे दिख रहा है। उसके बाद में डियर आप लोगों को मैं बोलूँ लियो नहीं है, लिब्रा है, ओके। तो यहाँ पर डियर एनर्जी क्या दिख रही है, आप no contact में है, पर डियर यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आपने अपने इर्द गिर्द बाउंड्रीज बना के रखी है, ऐसी बाउंड्रीज जिसमें ना आप अपने पार्टनर को सुनना चाहते हैं ना देखना चाहते हैं, ठीक है। ये आपके लिए मैंने कार्ड्स निकाले हैं, ये मैंने आपके पार्टनर की एनर्जीज निकाली है कि आपका पार्टनर क्या फील कर रहा है, आप क्या फील कर रहे हैं। तो मैंने आपके लिए ट्रू लव डेक से कार्ड निकाले हैं जिसमें आपने अपने इर्द गिर्द ऐसी बाउंड्रीज बना के रखी है, ऐसा रेखा खींच के रखी है कि ना ही ये पार्टनर आपसे कनेक्ट कर पा रहे हैं, ना ही ये आपको फ़ोन कॉल्स कर पा रहे हैं, ना ही आप इनका फ़ोन कॉल्स उठा रहे हैं। डियर आप यहाँ पर क्या बिहेव कर रहे हैं, बिल्कुल कोल्ड बिहेव आप कर रहे हैं, पूरी तरह से आप खामोश हो गए हैं, आप कुछ भी बात नहीं कर रहे हैं, आप उनके साथ में एक सोलमेट वाला कनेक्शन फील करते हैं, ठीक है। no contact सिचुएशन है, पर डियर आपका उनसे रिश्ता जो है no contact वाले में भी आपका और उनका जो दिल का रिश्ता है ना, एक सोलमेट वाला कनेक्शन है, क्योंकि कनेक्शन का कार्ड निकला, आप पूरी तरह से इनके साथ में दिल से कनेक्ट हैं और ये चीज़ आपको फील भी होती है। देखिए यहाँ पर ये दोनों जो इंसान हैं किस तरह से कनेक्ट हैं एक दूसरे से, किस तरह से, तो वो चीज़ यहाँ पर क्लियर दिख रही है कि इनका और आपका जो दिल का रिश्ता है वो कनेक्शन जो है एक पूरी तरह से स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। लेकिन आपने, आपने अपने कोई डिसीजन के कारण यहाँ पर हो सकता है आपके पार्टनर ने जो चीट किया है, मुझे दिख रहा है आपके पार्टनर ने जो चीटिंग किया आपके साथ में, चीटिंग मतलब ऐसा नहीं इस तरह का कि हो सकता है कि इन्होंने आपको कमिटमेंट नहीं दिया, आपको कमिटमेंट देने से मना कर दिया, धोखा दिया है इस तरह का, तो वो चीटिंग के ऊपर आप शायद इनसे बाउंड्रीज क्रिएट करके बैठे हैं, आपने इर्द गिर्द रेखा बना के रखी है, आप अभी इनसे बिल्कुल दूरियाँ मेंटेन करके बैठे हैं। आप मैनिफेस्ट तो कर रहे हैं, मैं बता दूं आपकी एनर्जी, आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपने पार्टनर को किस तरह से कि यार वो क्या कर रहा होगा, क्या चल रहा है उसकी लाइफ में, मुझे याद कर रहा है कि नहीं, क्या पता अभी फास्ट है कि नहीं, इस तरह का कुछ ना कुछ आप उनके बारे में सोच रहे होंगे, कॉलेज में आएगा या नहीं आएगा, या आज जॉब पे आएंगे या नहीं, इस तरह का मतलब डेली रूटीन जो होता है ना, उस तरह की चीज़ को आप मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हैं कहीं ना कहीं। और ये मैनिफेस्टेशन आपका जो है बहुत ज़्यादा वर्क कर रहा है। और आपके पार्टनर जो है ना, उनकी एनर्जीज की बात करी जाए तो डियर वो आपके पीछे लड़ाई झगड़े करने को तुल गए हैं कहीं ना कहीं। ऐसा एनर्जीज फील हो रही है कि आपके partner आपके पीछे सारी दुनिया से लड़ सकते हैं, ओके, सारी दुनिया से लड़ सकते हैं आपके पीछे। तो यहाँ पर आपकी एनर्जी तो ऐसी दिख रही है कि आप ये चाह रहे हैं, आपके partner का मैंने बताया अभी थोड़ा सा, लेकिन मैं और बताऊंगी, लेकिन आपकी एनर्जी में ऐसा लग रहा है आप उनको मैनिफेस्ट करते हुए अपने लाइफ में लेके आना चाहते हैं कि वो खुद आए, वो मुझसे माफ़ी मांगे, वो गया था छोड़ के मुझको, मैं नहीं गई थी, मेरी गलती नहीं है, तो यही आकर माफ़ी मांगेंगे तब मैं इन्हें माफ़ करूँगी, तब जाके आप ये, हालांकि आपका दिल तड़प रहा है, आपका दिल जो है ना वो रो रहा है कि यार मुझे बात करनी है उस पर्सन से, मुझे रोना आ रहा है, आपको मिलना है, आपको सब चीज़ आपके दिल में चल रही है, पर डियर आपके जज्बात कह रहे हैं नहीं, अपनी रिस्पेक्ट को आगे रख रहे हैं आप, आप अपनी रिस्पेक्ट को आगे रख रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा है अगर मैं झुक गई तो ये इंसान जो है अकड़ में आ जाएगा या फिर मुझको ऐसा कुछ सोच के आप थोड़ा सा पीछे हट रहे हैं, ठीक है। आपके partner की बात करूं तो डियर यहाँ पर आप लेकिन समझना नहीं चाह रहे हैं, बिल्कुल नहीं समझना चाह रहे हैं अपने partner को, और वही चीज़ आपके partner भी ईगो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं अपना, कहीं ना कहीं वो भी आपको नहीं समझ पा रहे हैं। दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े हुए हैं, फाइट हुई है, अंडरस्टैंडिंग टूटी है, एक दूसरे के ऊपर से विश्वास टूटा है, ट्रस्ट इशू यहाँ पर दिख रहा है, फाइट चल रही है, लड़ाई झगड़ा चल रहा है, दोनों ही अपनी जगह पर सही मान रहे हैं अपने अपने आप को, आप भी अपने आप को सही मान रहे हैं, आपके partner भी अपने आप को सही मान रहे हैं, कोई भी अपनी गलती एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। इसलिए तो ये जो रिश्ता है ना डियर, कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि इतनी दूरियां आ गई है, इतना डिस्टेंस जो आया है आप दोनों के बीच में, जो बाउंड्रीज आपने बना के रखी है वो और बढ़ती जा रही है, आपकी तरफ से तो और बढ़ती जा रही है, पर डियर आपके partner की तरफ एक कार्ड निकला है, वो है टू ऑफ कप। वो कार्ड यही बता रहा है कि ये प्यार आपसे बेहद करते हैं, बेपनाह प्यार है इनको आपसे, और डियर ये अपना कप जो है आपको देना चाहते हैं, है ना। ये कप लेके बैठे हुए हैं, इसलिए तो लेके बैठे हैं कि ये आपको अपना कप दे पाए डियर, अपना कप आपको देना चाहते हैं, अपने जज्बात आपको बताना चाहते हैं, इनके दिल में क्या चल रहा है, इनकी फीलिंग्स क्या है, वो सारी चीज़ें ये आपसे शेयर करना चाहते हैं। तो वो चीज़ लग रही है कि रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं आपके partner, है ना। रिकन्सिलेशन का कार्ड है तो रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं आप लोगों के बीच में, वो रिश्ता जो खराब हो गया है वो बनाना चाहते हैं आपके partner, चाहते हैं कि अब वो इस खराब रिश्ते पे काम कर लें किसी तरह से और आपको समझें तो बहुत कुछ अच्छा हो सकता है, वरना यहाँ पर बहुत सारी फाइट हो चुकी है आप दोनों के बीच में, रिश्ता पूरी तरह से खत्म सा लग रहा था आपके partner को, लेकिन डियर उम्मीद है वो आपकी तरफ आना चाहते हैं, no contact में उम्मीद लेके बैठे हुए हैं, क्योंकि उनका दिल जो है गुस्सा भी है, सब कुछ है, दोनों की एनर्जी बताऊँ ना तो सेम एनर्जी है। आप बाउंड्रीज क्रिएट करते जा रहे हो, दूरियां बनाते जा रहे हो, और आपका partner जो है वो भी कहीं ना कहीं अपनी फीलिंग्स को छुपाते जा रहे हैं, अपने फीलिंग्स को अंदर ही अंदर रखे जा रहे हैं, अपने जज्बातों को अंदर ही अंदर रखे जा रहे हैं, अपने सब चीज़ों को छुपा रहे हैं, इंट्यूशन उनका गाइड कर रहा है, पर डियर फिर भी ये किसी से सलाह भी ले रहे हैं। हो सकता है कोई इनकी लाइफ में ऐसा इंसान इंटर हुआ है जो इनको राय परामर्श दे रहा है, जिसके राय परामर्श से आपके पार्टनर जो है चलने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर कुछ ईगो आ गया है और यहाँ पर वो जो राय दे रहा है ना इंसान, जिसकी ये राय ले रहे हैं, जिसकी राय से ये आप एडवाइस ले रहे हैं एक तरह से, तो उसके एडवाइस लेने से इनका दिमाग ख़राब हो रहा है, ठीक है। वो इंसान इनको गलत रास्ता दिखा रहा है, गलत चीज़ दिखा रहा है और आपके पार्टनर वो चीज़ नहीं समझ पा रहे। झगड़ा बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा है, झगड़ा बढ़ रहा है। आपने कभी कॉल किया होगा अपने पार्टनर को और आपके पार्टनर ने आपसे कहा होगा कि भाई क्यों कर रहे हो आप कॉल, अब आपको क्या ज़रूरत है, इस तरह का कुछ दिख रहा है। या फिर आपके कॉल्स को काट दिया होगा इन्होंने, इग्नोर करा होगा, आपने बहुत कोशिश करी है, या फिर आपके पार्टनर ने आपको कॉल मैसेज करने की कोशिश करी है, पर डियर अब आपने सोच रखा है कि भाई अब जब दूसरों के पास जाना है, दूसरों की एडवाइस लेनी है, तो मेरी ज़िंदगी में आपकी कोई वैल्यू नहीं है, आपकी कोई जगह नहीं है। तो यहाँ पर ये दिख रहा है कि अगर आप मुझे नहीं समझ सकते, आप मेरे जज्बातों को नहीं समझ सकते, तो आप जैसे इंसान के लिए मेरी लाइफ में कोई जगह नहीं है। मैं एक बाउंड्रीज बना रही हूँ, जिस सीमा के पार आप रहिए, जिस सीमा के पार मैं रहूँगी, है ना। लेकिन आपके पार्टनर जो हैं इस समय बहुत सैड एनर्जी में हैं, बहुत ज़्यादा परेशान दिख रहे हैं। डियर आपके लाइफ में प्यार है, हंड्रेड परसेंट यहाँ पर प्यार है, आपका पार्टनर आपसे प्यार करता है, पर किसी, मैंने कहा ना, कोई तो इंसान इनके लाइफ में इंटर है जो हमेशा राय परामर्श देता रहता है, समय समय पर इनको एक डोज पिलाता रहता है, जैसे पोलियो का डोज पिलाया जाता है ना समय समय पर, उसी तरह का ये इंसान इनके लाइफ में कुछ ना कुछ आ, चीज़ें बताता रहता है, जिससे आपके पार्टनर का दिमाग जो है घूम जाता है और आप दोनों के बीच में एक ही साइकिल बार बार रिपीट हो रहा है, क्योंकि दूसरों के एडवाइस के कारण, दूसरों के एडवाइस के कारण आप लोगों के बीच में वही साइकिल चल रहा है, बार बार वही साइकिल का आना ये बता रहा है कि आपके पार्टनर जो है अब इस एनर्जी से बाहर निकलना चाहते हैं, इस सैड एनर्जी में नहीं रहना चाहते। बहुत हो चुका, किसी के कंट्रोल में रहना बहुत हो चुका, तो अब इनका दिमाग भी जो है ना वो ओपन होता हुआ दिख रहा है। यहाँ पर दिख रहा है कि एक ही साइकिल में आपका रिश्ता एक ही साइकिल से बार बार होकर गुजरता रहता है, बातें नहीं हो रही है, no contact चल रहा है, आपने इनसे बात बंद कर ली है, दूरियाँ आ गई है, डिस्टेंस आ गया, लॉन्ग डिस्टेंस है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिख रही है। कहीं ना कहीं कास्ट इशू भी है, इसीलिए भी यहाँ पर कुछ रिश्ते जो हैं टूटते हुए दिख रहे हैं। अभी ये टाइम लेंगे, ओके, टाइम लगेगा डियर इनको। अब आपने जो अपने आसपास बाउंड्रीज बना रखी है ना, उस बाउंड्रीज को क्रॉस करने के लिए ये हिम्मत भी उठा रहे हैं, ठीक है। इन्हें पता है कि आप गुस्से में हैं, आप अभी इन्हें इग्नोर कर रहे हैं, आप इन पर ध्यान नहीं देंगे, तो ये आपको मनाने के लिए आपकी बाउंड्रीज को क्रिएट करना, हटाना चाहते हैं। ये बाउंड्रीज जो आपने बना रखी है ना, उनको हटाना चाहते हैं, आपकी खामोशी को तोड़ना चाहते हैं। आपके पार्टनर चाहते हैं कि ये खामोशी तोड़ो, मुझसे बात करो, मुझसे लड़ो, मुझसे झगड़ा करो, पर मुझसे बात करो, तुम्हारी खामोशी, तुम्हारा ये कोल्ड बिहेवियर मेरी जान ले रहा है, मैं नहीं रह सकता तुम्हारी इस खामोशी के कारण, तुम्हारी ये कोल्ड बिहेवियर को देख के मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है, मुझे इस खामोशी से घबराहट हो रही है, मुझे डर लग रहा है कि ये खामोशी के पीछे कोई तूफ़ान नहीं आ जाए, तो मैं नहीं चाहता कि मेरी लाइफ में कोई तूफ़ान आ जाए या कोई आ, बवंडर आ जाए जिससे मेरी लाइफ ख़राब हो जाए। तो मैं चाहता हूँ कि हमेशा हैप्पीनेस आए, हमेशा खुशियाँ आए, तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो और ये बाउंड्रीज़ तुमने मेरे और तुम्हारे बीच में बना रखी ना, प्लीज़ इन्हें हटा दो, प्लीज़ प्लीज़ हटा दो। तो डियर आपके पार्टनर रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आपकी मर्ज़ी कि आप ये बाउंड्रीज़ जो बनी है इन्हें हटाना चाहें या नहीं हटाना चाहें, पर डियर यहाँ पर गलती तो इनसे हुई है, हो सकता है इन्होंने ईगो दिखाया हो, इन्होंने लड़ाई करी हो, किसी और थर्ड पर्सन के पीछे आपके रिश्ते को ठुकराया हो। तो डियर यहाँ पर तो इनका दिल रिग्रेट फील कर रहा है, इन्हें परेशानी हो रही है, तकलीफ़ हो रही है, इनके जज्बात इनको बता रहे हैं कि इन्होंने गलत डिसीजन कहीं ना कहीं लिया है। तो अब पहले आपके पार्टनर झुकना नहीं चाहते थे, पर डियर अब तो ये झुक भी रहे हैं, पूरा सर झुकाने को तैयार हो गए हैं आपके पार्टनर आपके आगे कह रहे हैं कि भाई आपसे कौन बच सकता है, आपके प्यार के आगे मैं सरेंडर करता हूँ। तो यही चीज़ दिख रही है कि आपके पार्टनर जो हैं आपके लिए बहुत तड़प रहे हैं, बहुत प्यार है, बहुत फीलिंग्स है डियर इनके दिल में, और ये आपसे यही कह रहे हैं कि प्लीज़ डियर इस कनेक्शन को टूटने मत दो। मेरा और तुम्हारा जो रिश्ता है वो सोल का कनेक्शन है, इसीलिए मैं तुम्हारे बिना नहीं रह पाता हूँ और ना ही तुम मेरे बिना रह पाती हो। हम दोनों का रीयूनियन होगा, हंड्रेड परसेंट होगा डियर, और एक ना एक दिन हम दोनों मिल जाएंगे। मुझसे जो गलतियाँ हुई है उसके लिए मुझे माफ़ कर दो, मुझसे प्यार करो, पर डियर गुस्सा मत करो। ये तुम्हारी खामोशी जो है ना मुझे बहुत तकलीफ़ देती है, तुम्हारी खामोशी जो है मुझे बहुत दर्द देती है। ओके, तो डियर वीडियो पसंद आया हो या कोई गाइडेंस मिला हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक। जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन जो है आपको मिल सके। तब तक के लिए खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें डियर। मैं हमेशा कहती हूँ कि पॉजिटिव एनर्जी को अपने पास रख लीजिए और जितनी भी नेगेटिव एनर्जीज हैं उनको छोड़ दीजिए। ओके, वीडियो पसंद आया हो तो डियर लाइक ज़रूर किया कीजिए। ओके।